बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है अनेक विषयों के लिए, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जिसे हम कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। जिसे क्या कहते हैं बच्चों हम? वाक्यांश के लिए एक शब्द। देखिए, या मैं पहले आपको एक उदाहरण देती हूँ। देखिए, जैसे हमारे पास है ईश्वर में विश्वास रखने वाला, ठीक है? ईश्वर में, देखिए, ईश्वर में विश्वास करने वाला, ईश्वर में विश्वास करने वाला। अब यहाँ अनेक शब्द हैं और अनेक शब्दों के स्थान पर मैं एक शब्द दे दूँगी, आस्तिक। ईश्वर में विश्वास करने वाला कौन? उसे क्या कहा जाता है? आस्तिक। देखिए, तो भाषा में हमने यहाँ अनेक शब्दों के लिए प्रयुक्त होने वाला एक शब्द, जिसे हम और क्या कहते हैं? वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो क्या कहा जाता है बच्चों? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द को वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो देखिए, भाषा में जब संक्षिप्तता लाने के लिए, भाषा को हम संक्षिप्त होता है छोटा करने के लिए, भाषा में संक्षिप्तता लाने के लिए इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जिसे हम वाक्यांश के लिए एक शब्द और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। क्लियर है बच्चों? यस, आर्यन, अथर्व, अक्षु, अमन, नमन, सबको क्लियर है बेटा? क्षितिज, हो गए बच्चे क्लियर? चलिए अब इसकी परिभाषा की ओर चलते हैं। अनेक शब्दों के लिए प्रयुक्त होने वाला एक शब्द वाक्यांश के लिए एक शब्द कहलाता है। और इससे क्या होता है, आइए देखते हैं। अगर हम ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं तो इन शब्दों के प्रयोग से हमारी भाषा संक्षिप्त बन जाती है, हमारी भाषा प्रभावशाली बन जाती है। ठीक है, तो विचारों की गंभीर और आकर्षक अगर अभिव्यक्ति हमें करनी है तो ऐसे शब्दों का ज्ञान होना बच्चों बहुत जरूरी है। क्लियर है? तो अनेक शब्दों के लिए प्रयोग होने वाला एक शब्द, जिसे हम कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द भी कहा जाता है। और ऐसे शब्दों के प्रयोग से भाषा संक्षिप्त बन जाती है, प्रभावशाली बन जाती है, जिसे विचारों की अभिव्यक्ति करनी है हमें, ठीक है, और विचारों की गंभीर और आकर्षक अभिव्यक्ति के लिए बच्चों ऐसे शब्दों का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। हाँ जी, क्लियर हुआ आप सभी को? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द किसे कहा जाता है? जल्दी पहले, सबसे पहले मुझे यही बताइए। ओके बच्चों, ओके, चलिए।
चलते हैं बेटा आगे। अब देखिए हमारे पास है बच्चों, देखिए जो शब्द अनेक शब्दों या वाक्यांश के स्थान पर, वाक्यांश के लिए, वाक्यांश के लिए स्थान के स्थान पर या अनेक शब्दों या वाक्यांश कह लो एक ही बात है, प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें कहा जाता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और वाक्यांश के लिए एक शब्द। ठीक है, तो अच्छी भाषा वही होती है जिसमें हम क्या कर सकते हैं, कम शब्दों में अपनी बड़ी बात को प्रभावशाली ढंग से कह सकते हैं। तो अच्छी भाषा कौन सी होती है? अच्छी भाषा वही होती है जिसमें हम क्या करें, कम शब्दों में अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से कहने की शक्ति हो, अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से बताने की क्षमता हो, तो ऐसी भाषा प्रभावशाली होती है, अच्छी होती है। और इसके लिए क्या जरूरी है हम अपनी भाषा को अच्छा बनाने के लिए, हम अपनी भाषा में ऐसे शब्दों का प्रयोग करें जो अनेक शब्दों, पदबंधों और वाक्यांशों के अर्थ को व्यक्त करने में समर्थ हों। तो ऐसा करने से क्या होता है, ऐसा शब्दों का प्रयोग करने से भाषा के प्रवाह और आकर्षण दोनों में ही बच्चों वृद्धि होती है। क्लियर है? तो जब हम ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं तो भाषा आकर्षित होती है, भाषा में आकर्षण आता है, भाषा के आकर्षण में वृद्धि होती है, भाषा के प्रवाह में वृद्धि होती है। ठीक है, तो चलते देखते हैं कुछ एग्जाम्पल इसके। आइए, सबसे पहले बेटा हमारे पास देखिए, गगन को चूमने वाला। आप इसको बाद में लिखेंगे, पहले आप समझ लीजिए, मैं आपको मटेरियल शेयर कर दूंगी। गगन को चूमने वाला क्या कहा जाएगा? गगन चुंबी। गगन को चूमने वाले को क्या कहा जाएगा? गगन चुंबी। गगन को चूमने वाला गगन चुंबी। अब गगन चुंबी किस तरह से लिखा जाएगा देखिए, गगन चुंबी, च च को छोटे ऊ की मात्रा, अनुस्वार ब ब को बड़ी ई की मात्रा, गगन चुंबी। इसी तरह नेक्स्ट बेटा हमारे पास कम खर्च करने वाला या कम व्यय करने वाला। व्यय, व्यय का अर्थ होता है बच्चों खर्च, ठीक है, कम खर्च करने वाला, मित व्ययी। व्ययी कैसे लिखा जाएगा? म, म को छोटी ई की मात्रा, त आधा व, य, फिर एक और य, य को बड़ी ई की मात्रा, मित व्ययी यानी कम खर्च करने वाला। इसी तरह बेटा हमारे पास शिव की पूजा करने वाला, शिव की पूजा करने वाले को कहा जाता है बच्चों शैव। श, श को बड़ी ए की मात्रा और व। अच्छा, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि सुबह जो हमने वर्ण विच्छेद किया था, क्या वो आप सबको क्लियर है? जो मात्राएं हमने सुबह समझी थी वो आप सबको क्लियर है? जल्दी से बताइए मुझे चैट बॉक्स में आके।
हाँ जी, क्लियर है सबको? क्लियर है? तो जब भी आप लिखेंगे बेटा हिंदी में आपने इन्हीं मात्राओं का उच्चारण करना है। ओके बेटा, ओके, ये क्लियर हो गया। चलिए चलते हैं आगे। इस स्लाइड पर किसी को कोई डाउट बेटा, किसी को कुछ पूछना हो तो अभी पूछिए, फिर मैं अगली स्लाइड पे चलूं। तुषार, कोई डाउट है बेटा? जल्दी से थम्स अप शो कीजिए अगर कोई डाउट नहीं है आपको। ओके बेटा, ओके, थैंक यू बच्चे। नेक्स्ट बेटा हमारे पास देखिए, जिसका कोई शत्रु ना हो, जिसका कोई शत्रु ना हो उसे कहा जाता है अजात शत्रु। क्या कहा जाता है बच्चों? मेरे साथ बोलो, जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु। क्या कहा जाता है बच्चों? अजात शत्रु। जिसकी उपमा ना हो, जिसकी उपमा ना हो उसे हम कहेंगे बेटा अनुपम। अनुपम, अ न, न को छोटे उ की मात्रा, प और म, अनुपम। क्या कहा जाएगा बच्चों? अनुपम। इसी तरह है जिसकी कीमत ना की जा सके। कीमत क्या होता है अब बच्चों? कीमत होता है मूल्य, जिसकी कीमत आंकी नहीं सकते हम, जिसकी कीमत ना नापी जा तोली जा सके, आंकी ना जा सके। कीमत होता है मूल्य, मूल्य तो जिसकी कीमत ना बताई जा सके वो है अमूल्य। जिसकी कीमत ना की जा सके वो है अमूल्य। और जो बहुत बोलता हो, जो बहुत बोलता हो उसे कहते हैं बच्चों वाचाल। क्या कहते हैं बच्चों? वाचाल। जो बहुत बोलता हो वो है वाचाल। और जो सौ वर्षों का समय, सौ वर्षों का समय बच्चों कहलाता है शताब्दी। सौ वर्षों का समय शताब्दी। क्लियर है? इसी तरह है हमारे पास जो मधुर बोलता हो, मधुर यानी मीठा बोलता हो, उसे हम कहेंगे मृदुभाषी। जो मधुर बोलता हो उसे कहेंगे मृदुभाषी। अब मृदु किस तरह से लिखा जाएगा फिर से एक बार देख लीजिए। म, म के पैरों में री, द, द को छोटे ऊ की मात्रा, मृदु भाषी, भ ऊपर से खुला होता है, बड़े आ की मात्रा, श, श को बड़ी ई की मात्रा, मृदु भाषी। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास जानने की इच्छा रखने वाला। जानने की इच्छा रखने वाला, जानने की इच्छा तो वो है जिज्ञासु। अब जिज्ञासु कैसे पढ़ेगा देखिए, ज, ज को छोटी ई की मात्रा, ज्ञ, ज्ञ को बड़े आ की मात्रा, स, स को छोटे उ की मात्रा, जिज्ञासु। और इसी तरह है दूर की सोचने वाला, दूर की सोचने वाला ना, तो यानी दूरदर्शी, दूर की सोचने वाला, दूरदर्शी। क्लियर हुआ बेटा? हाँ जी। इसी तरह है बेटा हमारे पास जिसका हृदय विशाल हो, जिसका हृदय खुले दिल वाला जिसे हम बोलते हैं, उसे हम कहते हैं बच्चों उदार। क्या कहा जाता है बेटा? उदार।
जिसका हृदय विशाल हो, उदार। इसी तरह है ईश्वर में विश्वास रखने वाले को हम क्या कहते हैं बेटा? आस्तिक। आस्तिक कैसे लिखा जाता है? बड़ा आ, आधा स, छोटे ई की मात्रा, त और क, आस्तिक। और ईश्वर में विश्वास ना रखने वाले को क्या कहते हैं बच्चों? हाँ जी, जल्दी से बताइए मुझे चैट बॉक्स में आके। ईश्वर में विश्वास रखने वाला मैंने कह दिया आस्तिक, और ईश्वर में विश्वास ना रखने वाला? अक्षु, तुलना, समानता। हाँ जी Pankaj, very good, very good बेटा, जल्दी से बताइए ईश्वर में। Akshu good, Ansh good, yes Aman very good, very good. ईश्वर में विश्वास ना रखने वाले को बेटा कहते हैं नास्तिक। इसी तरह है हमारे पास देखिए, जो सरलता से प्राप्त हो। हाँ जी Mandeep good, very good Naman. देखिए जो सरलता से प्राप्त हो, अब जो चीज हमें आसानी से मिल जाए वो होगा सुलभ। लभ का अर्थ होता है बच्चों पाना, सु सरलता से, ठीक है। सुलभ, स, स को छोटे उ की मात्रा, ल और भ, भ ऊपर से खुला होता है। इसी तरह है जिसे पाना कठिन हो, जो तो सरलता से चीज मिल जाए उसे कहेंगे सुलभ, और जो दुर्लभ सा दुर्लभता से मिले, जिसे पाना कठिन हो, वो होता है बच्चों दुर्लभ। The the को छोटे उ की मात्रा, र, ल, ल के ऊपर र और भ, दुर्लभ। इसी तरह किए हुए उपकार को न माने, जो किए हुए उपकार को न मानने वाला उसे कहते हैं कृतज्ञ, कृतघ, कृतघ्न। और जो कृत्य किए गए उपकार को माने उसे क्या कहते हैं बच्चों? जल्दी से बताइए मुझे चैट बॉक्स में आके, पता है ना आपको? हाँ जी, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, शाबाश। यस मनदीप, वेरी गुड। जो किए गए उपकार को ना माने वो कृतघ्न, और जो माने वो कृतज्ञ। क्लियर है बच्चों? चलिए देखिए, जो देखने योग्य हो, जो चीज देखने योग्य है हम कहेंगे वो दर्शनीय है। दर्शनीय, द श र, द र श दर्श, न न को बड़ी ई की मात्रा और य, दर्शनीय। दूरदर्शी तो बेटा दूरदर्शी होता है दूर की सोचने वाला, ठीक है, वो होता है दूरदर्शी मनदीप। जो देखने योग्य है वो है दर्शनीय, और जो बोल ना सकता हो यानी वो है मूक। म, म को बड़े ऊ की मात्रा और क। मनदीप क्लियर हुआ ना बेटा? और जो बोल ना सकता हो वो है मूक। इसी तरह नेक्स्ट है बेटा हमारे पास, जिसका कोई दोष ना हो, जिसका कोई दोष नहीं है वो होता है बच्चों निर्दोष। दोष, निर्दोष कैसे लिखा जाएगा? न, न को छोटी ई की मात्रा, द, द को छोटे ओ की मात्रा, साथ में र और श, निर्दोष। क्लियर हुआ बच्चों?
हाँ जी, इसी तरह है सुनने वाला। सुनने वाले को क्या कहा जाता है? अच्छा ठीक है, अच्छी बात है बेटा। सुनने वाले को क्या कहा जाता है बच्चों? सुनने वाले को हम लोग कहते हैं श्रोता। देखो अब आपको मैंने श्रो सुबह बताया था ना कैसे पढ़ेगा श्रो, और अब जल्दी से आप मुझे ये बताइए, हाँ जी नमन श्रोता, और बोलने वाले को क्या कहा जाता है? जल्दी से चैट बॉक्स में आके मुझे बताइए। सुनने वाला श्रोता, तो बोलने वाला क्या है? Yes Pankaj, good, very good Pankaj, very good. और कोई जल्दी से बताइए, राधिका, अक्षु, क्षितिज, सम्राट, तुषार, पंकज के अलावा और कोई जल्दी से बताइए। नहीं पता? वाचाल तो नमन वो होता है जो बहुत बोलता हो। सुनने वाला श्रोता, तो बोलने वाले को कहते हैं वक्ता। क्या कहा जाता है? वक्ता। इसी तरह है बेटा हमारे पास, जहां कोई मनुष्य ना रहता हो, कोई मनुष्य ना रहता हो, मनुष्य यानी जन ना रहता हो तो वो है निर्जन। न न को छोटी ई की मात्रा। हाँ जी ठीक है मनदीप, ज साथ में र, निर्जन, जन जन। क्लियर हुआ? और जो दिखाई न दे, जो दिखाई ही ना दे वो है अदृश्य, छोटा अ, द, री, आधा श और य, अदृश्य। हाँ जी नमन, वेरी गुड बेटा, अदृश्य। जो आंखों के सामने है वो है प्रत्यक्ष। प, प के पैरों में र, आधा त, य और क्ष, प्रत्यक्ष। जो काम करना कठिन हो वो है दुष्कर। द द को छोटे उ की मात्रा, आधा श, कर, दुष्कर। हाँ प्रत्यक्ष। इसी तरह है जिसकी कीमत बहुत अधिक हो वो है कीमत यानी मूल्य, अधिक है तो बहु, बहुमूल्य। नेक्स्ट है हमारे पास, जो दूसरों से ईर्ष्या करता हो, जो दूसरों से ईर्ष्या करता हो बेटा उसे कहते हैं ईर्ष्यालु। देखिए कैसे लिखा जाएगा, बड़ी ई, आधा श, य, इसी तरह से आपने लगा देना है ईर्ष्या, जैसे लिखा हुआ है ईर्ष्या ल, ल को छोटे उ की मात्रा, तो बन जाएगा ईर्ष्यालु। हो गया क्लियर यहाँ तक? किसी को कोई डाउट तो जल्दी से बताइए मुझे। ओके बेटा चलिए, जो पहले हो चुका हो, पहले भूत चुका हो, भूतपूर्व, जो पहले हो चुका हो वो है भूतपूर्व। जो स्त्री कविता रचती हो, स्त्री कविता रचती हो उसे कहते हैं कवयित्री। क व य, य को छोटी ई की मात्रा, त्र और बड़ी ई। और जो पुरुष कविता रचता उसे कहते हैं बच्चों कवि। जो स्वयं सेवा करता हो, जो स्वयं सेवा करता हो उसे कहते हैं बच्चों स्वयं सेवक। क्या कहा जाता है? स्वयं सेवक। जिसका कोई आकार हो वो है साकार, और जिसका कोई आकार ना हो क्या कहा जाता है उसे? निराकार। हाँ जी अंश चैट बॉक्स में आ जाओ बेटा।
आज चैट बॉक्स में आ जाओ। आँख मूंद कर किया हुआ विश्वास, आँख मूंद कर किया विश्वास यानी आँखें बंद कर कर हम किसी पर अगर विश्वास कर ले तो वो है बच्चों अंधविश्वास। क्या कहा जाता है बेटा? अंधविश्वास। भरोसा नहीं, अंधविश्वास, वो तो विश्वास का हुआ भरोसा, ठीक है। इसी तरह है जो अपने ऊपर निर्भर हो, अपने ऊपर आत्मनिर्भर, अपने ऊपर निर्भर यानी आत्मनिर्भर। जो कहा ही ना जा सके वो है अकथनीय। जो कहा ना जा सके, ओके अंश, ओके बेटा, जो कहा ना जा सके वो है बच्चे अकथनीय, ठीक है। इसी तरह है हमारे पास अचानक होने वाला, अचानक होने वाला यानी आकस्मिक, आकस्मिक, बड़ा आ क आधा स, स को छोटी ई की मात्रा, म और क, आकस्मिक। नमन आप सुन नहीं रहे क्या ध्यान से? आप ध्यान से सुनिए प्लीज नमन। इसी तरह है जो नगर में रहता हो, जो नगर में रहता है वो है नागरिक, और जो ग्राम में रहता है बच्चों हम उसको कहते हैं ग्रामीण, ठीक है। इसी तरह कम खर्च करने वाला या कम व्यय करने वाले को हम क्या कहते हैं? मितव्ययी। म, म को छोटी की मात्रा, त आधा व, य एक और य बड़ी ई की मात्रा, मितव्ययी। बच्चे यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो जल्दी बताइए मुझे। अमन, अंश, अर्जुन, अक्षु, क्लियर है बेटा? ओके बेटा, ओके ओके। देखिए हमने पढ़ा शिव की पूजा करने वाला शैव, तो दुर्गा की पूजा यानी शक्ति की पूजा करने वाले को कहेंगे शाक्त, शक्ति की पूजा करने वाला शाक्त। इसी तरह है ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक, जो ईश्वर में विश्वास ना रखता हो वो है नास्तिक। जिसका कभी अंत ना हो, जिसका कभी अंत ना हो वो है बच्चों अनंत, अनंत, अ न अ त, ठीक है, अनंत, अ न अनुस्वार और त, अनंत। इसी तरह है बेटा हमारे पास जिसका मूल्य ना आंका जा सके, जिसका मूल्य ना बताया जा सके, जिसकी कीमत ना बताई जा सके वो है अमूल्य। जिसकी उपमा ना हो वो होता है अनुपम, अ न न को छोटे उ की मात्रा, प और म, अनुपम। सदा रहने वाला, जो सदा रहने वाला है उसे बच्चों हम कहते हैं शाश्वत। अब शाश्वत किस तरह से लिखा जाता है ध्यान से देखिए, श, श को बड़े आ की मात्रा और जो श आएगा वो आधा आएगा, व और त शाश्वत। और जो नष्ट होने वाला है या सदा नहीं रहने वाला उसे बच्चों हम कहते हैं नश्वर, ठीक है, न आधा श व और र, नश्वर। जिसका हृदय विशाल हो उदार, हम लोग पढ़ चुके हैं। इसी तरह है क्षण में नष्ट होने वाला, क्षण में नष्ट होने वाला तो क्या आएगा बच्चों? क्षण भंगुर।
क्षण भंगुर, भ अनुस्वार, ग ग को छोटे ऊ की मात्रा और र, क्या हो जाएगा? क्षण भंगुर। इसी तरह मांस न खाने वाला, मांस न खाने वाला बेटा वो होता है निरामिष। निरामिष, न न को छोटी ई की मात्रा, र र को बड़े आ की मात्रा, म म को छोटी ई की मात्रा और श, निरामिष। हुआ क्लियर बेटा? नेक्स्ट है हमारे पास, जिसका कोई अपराधी न हो, जिसका कोई अपराधी ना हो बच्चों उसको हम कहते हैं निरपराधी। क्या कहते हैं? निरपराधी। देखिए जल्दी से, जिसका कोई अपराध ना हो वो है निरपराधी। न न को छोटी ई की मात्रा, र प र र को बड़े आ की मात्रा, ध ध कवर नहीं होता, उसके ऊपर रेखा नहीं खींची जाती, बड़ी की मात्रा। और जिसका कभी जन्म नहीं होता, जिसका कभी जन्म नहीं होता वो है बच्चों अजन्मा। और स्वर का ऊपर उठना, स्वर का ऊपर उठना उसे हम कहते हैं आरोहो। स्वर का ऊपर उठना यानी आरोहो। इसी तरह है हमारे पास जिसका कोई आधार ना हो, हमने पढ़ा ना, जिसका कोई आकार हो वो साकार, जिसका कोई आकार ना हो वो है निराकार, और जिसका कोई आधार ना हो बच्चों उसे हम कहेंगे निराधार। क्या कहा जाएगा? निराधार। हो गया क्लियर सभी को बेटा? यहाँ तक कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? क्लियर है सबको? चलिए जल्दी से, जिसका कोई पार ना हो, जिसका कोई पार ना हो, देखिए क्या कहेंगे उसे? अपार, क्योंकि जिसका कोई पार ही नहीं है वो है अपार, अपार। और जिसे आर पार देखा जा सके वो है पारदर्शी, पारदर्शी। इसी तरह बेटा जिसे प्राप्त करना कठिन हो, जिसे प्राप्त करना कठिन हो दुर्लभ, और जिसे पाना सरल हो वो है सुलभ, जिसे आसानी से प्राप्त किया जा सके वो है सुलभ, और जिसे पाना कठिन हो वो है दुर्लभ। पढ़ा है ना हमने बेटा, दुर्लभ। जन्म से मृत्यु तक तो आएगा आजन्म, जन्म से मृत्यु तक आजन्म। इसी तरह अपनी ही हत्या करने वाला, अपनी ही हत्या करने वाला यानी आत्महत्या, अपनी ही हत्या करने वाला आत्महत्या। थोड़ा बोलने वाला, बहुत बोलने वाले के लिए हमने पढ़ा वाचाल, तो थोड़ा बोलने वाला है बच्चों मितभाषी, मितभाषी। और कम खर्च करने वाला यानी थोड़ा खर्च करने वाले को हम कहेंगे मितव्ययी। इसी तरह पश्चिमी देशों से संबंधित, पश्चिमी देशों से संबंधित को क्या कहेंगे? पाश्चात्य। प, प को बड़े आ की मात्रा, आधा श, च च को बड़े आ की मात्रा आधा त और य, पाश्चात्य। इसी तरह जिसका कोई शत्रु ना हो, हम पढ़ चुके हैं, वो है अजात शत्रु। जिसका कोई शत्रु ना हो, अजात शत्रु। आगे है किसी चीज़ का ना होना, किसी चीज़ का ना होना, उसे हम कहते हैं बच्चों अभाव। कमी है ना तो किसी चीज़ का ना होना अभाव। जो कर्म ना करता हो, जो कर्म ही ना करता उसे कहेंगे बच्चों अकर्मणीय। अ, क, म म के ऊपर र, न आधा और य, अकर्मणीय। इसी तरह किए हुए उपकार को न मानने वाला वो है कृतघ्न। जंगल में लगी आग, जंगल में लगी आग को बच्चों हम बोलते हैं दावानल। क्या बोलते हैं बच्चों? दावानल। जंगल में लगी आग, दावानल। इसी तरह बेटा हमारे पास ऊपर कहा गया, ऊपर कहा गया के लिए एक शब्द आता है, वाक्यांश के लिए एक शब्द बच्चों से कहते हैं हम लोग उपर्युक्त। उपर्युक्त देखो कैसे लिखा जाएगा, उ छोटा उ प य, य को छोटे उ की मात्रा, य पर र, आधा क और त, उपर्युक्त। जिसका कोई आकार ना हो वो है निराकार, और अगर आकार हो, जिसका आकार हो, जल्दी से बताइए मुझे चैट बॉक्स में आके। हाँ जी पंकज, नमन, जल्दी से बताओ। हाँ जी Akshu, good, very good Akshu, yes very good Kshitij, good Kshitij, very good. चलिए आगे चलते हैं। जिसे करना कठिन हो वो है दुष्कर। क्या होता है बच्चों? दुष्कर। The the को छोटे उ की मात्रा, आधा श, क और र। इसी तरह है हमारे पास गोद लिया पुत्र या पुत्री। गोद लिया पुत्र या पुत्री हम कहेंगे दत्तक। दत्तक। ठीक है बच्चों, जो कम जानता हो, कम होता है थोड़ा यानी अल्प, अल्पज्ञ। जो कम जानता हो अल्पज्ञ, और जानने की इच्छा रखने वाले को हम कहते हैं बच्चों जिज्ञासु। इसी तरह दूसरों के कार्य में दखल देना हम कहते हैं उसे हस्तक्षेप। ह आधा स त क्ष, श को छोटी ए की मात्रा और प, हस्तक्षेप। क्लियर हुआ बच्चों इतना? हाँ जी, किसी को कोई डाउट तो जल्दी से बताइए बेटा मुझे। यस बेटा, कोई डाउट नहीं किसी को? चलिए जल्दी से एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, और अब आप भी मेरे साथ साथ बोलेंगे, ठीक है, ताकि आपको साथ ही साथ लर्न हो जाए।
यस, गगन को चूमने वाला, गगन को चूमने वाला। हाँ जी, गगन को चूमने वाला गगन चुंबी, गगन को चूमने वाला गगन चुंबी। कम व्यय करने वाला मित व्ययी, कम खर्च करने वाला या कम व्यय करने वाले को क्या कहा जाता है? मित व्ययी। इसी तरह शिव की पूजा करने वाला शैव, और शक्ति की पूजा करने वाला, जल्दी से बताइए मुझे चैट बॉक्स में आके, हमने अभी पढ़ा है, शक्ति की पूजा करने वाला, शक्ति की पूजा करने वाला शाक्त। हाँ जी अक्षु, वेरी गुड। इसी तरह है जिसका कोई आधार ना हो, जिसका कोई आधार ना हो। यहाँ ये क्लियर है बेटा, ये स्लाइड चले आगे। हाँ जी ठीक है नमन, वेरी गुड, निराधार। चलिए जल्दी से, जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु, जिसकी उपमा ना हो अनुपम, जिसकी कीमत ना की जा सके, कीमत यानी मूल्य, तो वो है अमूल्य, ठीक है। और जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, जल्दी से बताइए अब चैट बॉक्स में आके ये भी, जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, हाँ जी, जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, हाँ जी अक्षु ठीक है, वेरी गुड। बहुमूल्य, आयुष गलत, वाचाल तो बहुत बोलने वाले को कहते हैं। नेक्स्ट है, जो बहुत बोलता हो वो है वाचाल। सौ वर्षों का समय यानी शताब्दी, जो मधुर बोलता हो मृदुभाषी, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, दूर की सोचने वाला दूरदर्शी, जिसका हृदय विशाल हो वो है उदार, और ईश्वर में विश्वास रखने वाले को हम लोग कहते हैं बच्चों आस्तिक। इसी तरह है हमारे पास जो सरलता से प्राप्त हो, सरलता से प्राप्त हो सुलभ, सरलता से प्राप्त ना हो यानी जिसे पाना कठिन हो वो है दुर्लभ। जो किए गए उपकार को न मानने वाला उसे कहते हैं कृतघ्न, और जो माने वो है कृतज्ञ। जो देखने योग्य हो दर्शनीय, जो बोल ना सकता हो मूक, जिसका कोई दोष ना हो वो है निर्दोष। सुनने वाला श्रोता तो बोलने वाला वक्ता, जहां मनुष्य ना रहता हो यानी निर्जन, निर्जन, जो दिखाई ना दे अदृश्य, जो आंखों के सामने हो वो है प्रत्यक्ष, जो काम करना कठिन हो वो है दुष्कर, ठीक है, जिसकी कीमत बहुत अधिक हो वो है बहुमूल्य, और जो दूसरों से ईर्ष्या करता हो उसे कहते हैं बच्चों ईर्ष्यालु। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास जो पहले हो चुका है वो है भूतपूर्व, जो स्त्री कविता रचती हो कवित्री, जो पुरुष कविता रचता हो वो है कवि, जो स्वयं सेवा करता है सेवा स्वयं सेवक, जिसका आकार हो साकार, जिसका कोई आकार ना हो निराकार, जिसका कोई आधार ना हो निराधार, आंख मूंद कर किया हुआ विश्वास यानी अंधविश्वास, जो अपने ऊपर निर्भर हो वो है आत्मनिर्भर, जो कहा ना जा सके वो है अकथनीय।
जो नगर में रहता हो वो है नागरिक, अचानक होने वाला आकस्मिक, कम खर्च करने वाला मितव्ययी। इसी तरह है बेटा हमारे पास दुर्गा की पूजा यानी शक्ति की पूजा करने वाले को कहेंगे शाक्त, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसे हम कहेंगे आस्तिक, जिसका कभी अंत ना हो अनंत, जिसका मूल्य न आका जा सके यानी अमूल्य, जिसकी उपमा ना हो वो है अनुपम और सदा रहने वाला है शाश्वत, और नष्ट होने वाला यानी नश्वर, जिसका हृदय विशाल हो वो है उदार, क्षण में नष्ट होने वाला यानी क्षण भंगुर, मांस ना खाने वाला निरामिष, तो जिसका कोई अपराध ना हो निरपराधी, जिसका कभी जन्म ना हो वो है अजन्मा, स्वर का ऊपर उठना यानी आरोह, और जिसका कोई आधार ना हो बच्चों वो है निराधार। इसी तरह देखिए, जिसका कोई पार ना हो वो है अपार, जिसको आर पार देखा जा सके पारदर्शी, जिसे प्राप्त करना कठिन हो दुर्लभ, जन्म से मृत्यु तक यानी आजन्म, अपनी ही हत्या करने वाला आत्महत्या, थोड़ा बोलने वाला मितभाषी तो ज्यादा बोलने वाला वाचाल, पश्चिमी देशों से संबंधित है पाश्चात्य, और जिसका कोई शत्रु ना हो बच्चों उसे हम कहते हैं अजात शत्रु। ठीक है, और इसी तरह है किसी चीज का ना होना अभाव, जो कर्म ना करता हो वो है अकर्मण्य, जो किए गए उपकार को ना मानने वाला होता है बेटा वो है कृतघ्न, और जंगल में लगी आग को हम लोग बोलेंगे बच्चों दावानल। ठीक है बेटा।